Welcome to GSGARH। मेरा नाम है भुवनेश प्रताप और आज हम पढ़ने वाले हैं Major Passes of India यानी कि Bharat ke Pramukh Darre. दोस्तों आज की ये जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस टॉपिक से हर एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हम पहला सवाल। पहला सवाल है, आर्यों ने भारत में किस दर्रे से प्रवेश किया था? तो आर्यों ने भारत में प्रवेश किया था खैबर दर्रे से। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों, खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? तो खैबर दर्रा स्थित है पाकिस्तान में। खैबर दर्रा स्थित है पाकिस्तान में। और दोस्तों याद रखिएगा ये खैबर दर्रा पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सीमा के बीच में स्थित है। तो इसका करेक्ट आंसर है option D Pakistan. Next question देखते हैं दोस्तों, खारदुंगला दर्रा कहाँ स्थित है? तो खारदुंगला दर्रा स्थित है भारत के लद्दाख में। Option A is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों, काराकोरम, जोजिला, मिसला और चांगला दर्रे कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन के अंदर चार दर्रे पूछे गए हैं। एक है काराकोरम, एक है जोजिला, एक है मिसला और एक है चांगला दर्रा। ये चारों दर्रे पूछे गए कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है लद्दाख में। Option C is correct answer. और लद्दाख क्या है? आप कहेंगे एक यूनियन टेरिटरी है, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश है। सही आंसर है option C Ladakh. Next question देखते हैं दोस्तों, श्रीनगर और लेह को कौन सा दर्रा जोड़ता है? श्रीनगर और लेह को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो जोड़ता है जोजिला दर्रा। तो जोजिला दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ने का काम करता है। Option A is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों, बुर्जिल, बनिहाल और पीर पांचल दर्रे कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन में तीन दर्रे पूछे गए हैं। बुर्जिल दर्रा, बनिहाल दर्रा और पीर पांचल दर्रा कहाँ स्थित है? तो ये तीनों दर्रे स्थित हैं जम्मू कश्मीर में। Option B is correct answer, Jammu and Kashmir. Next question देखते हैं दोस्तों, श्रीनगर और गिलगित को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो याद रखिएगा दोस्तों बुर्जिल दर्रा इसका सही आंसर है। बुर्जिल दर्रा श्रीनगर और गिलगित को जोड़ने का काम करता है। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में बनिहाल दर्रा स्थित है? तो बनिहाल दर्रा स्थित है पीर पांजाल श्रेणी में। पीर पांजाल श्रेणी में। Option D is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों, जम्मू को श्रीनगर से कौन सा दर्रा जोड़ता है? जम्मू को श्रीनगर से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका सही जवाब है बनिहाल दर्रा। बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। इस दर्रे में जबहार सुरंग स्थित है। तो जबहार सुरंग स्थित है बनिहाल दर्रे में। Option C is correct answer. अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। पालघाट दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो पालघाट दर्रा है केरल राज्य में। Option A is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। पालघाट दर्रा निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जोड़ता है? तो यहाँ पर बताना है कि पालघाट दर्रा किन दो राज्यों को जोड़ने का काम करता है। तो आपको याद रखना है पालघाट दर्रा जो है वो तमिलनाडु और केरल राज्यों को जोड़ता है। Option C is correct answer. अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। पालघाट दर्रा किसके बीच स्थित है? तो पालघाट दर्रा स्थित है नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वतों के बीच। Option B is correct answer. तो दोस्तों याद रखिएगा, नीलगिरी पर्वत और अन्नामलाई पर्वतों के बीच स्थित है पालघाट दर्रा, जो कि केरल राज्य में है। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है? तो दोस्तों थालघाट दर्रा स्थित है, भोर घाट भी है, पाल घाट भी है, मगर ये जो पीपली घाट दर्रा है ये पश्चिमी घाट पर्वतमाला में स्थित नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी पीपली घाट दर्रा। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। पश्चिमी घाट के आर पार सबसे चौड़ा गैप है। तो सबसे चौड़ा गैप है पालघाट दर्रा। Option B is correct answer. अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। पीपली घाट दर्रा किस पर्वतीय भाग में स्थित है? तो पीपली घाट दर्रा जो है वो स्थित है अरावली पर्वत में। Option D is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। माना, नीति और लीपुलेख दर्रे किस राज्य में स्थित हैं? तो यहाँ पर तीन दर्रे हैं, माना दर्रा, नीति दर्रा और लिपुलेख दर्रा। किस राज्य में स्थित है ये बताना है दोस्तों। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी उत्तराखंड। उत्तराखंड में स्थित है माना दर्रा, नीति दर्रा और लिपुलेख दर्रा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उत्तराखंड। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों।
किस दर्रे से मानसरोवर व कैलाश घाटी जाने का मार्ग है? तो नीति दर्रे से है कहाँ पर जाने का मार्ग? तो आप कहेंगे मानसरोवर व कैलाश घाटी जाने का मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दीफू, बोमडिला, पंगसन और यांग याप दर्रे किस राज्य में स्थित हैं? तो दोस्तों इस सवाल में चार दर्रे पूछे गए हैं। पहला है दीफू दर्रा, दूसरा है बोमडिला दर्रा, तीसरा है पंगसन दर्रा और चौथा है यांग याप दर्रा। पूछा गया है कि किस राज्य में स्थित है, तो ये चारों दर्रे स्थित हैं अरुणाचल प्रदेश में। तो इस सवाल का सही आंसर है option B Arunachal Pradesh. Next question देखते हैं दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका सही जवाब है ऑप्शन सी दीफू दर्रा। तो दीफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से जोड़ने का काम करता है। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बोमडिला दर्रा। तो याद रखिएगा दोस्तों, बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए बोमडिला दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। दीफू दर्रा जो भारत, म्यांमार और चीन के बीच एक त्रिकोणीय जंक्शन है, किस सीमा रेखा पर स्थित है? तो ये किस सीमा रेखा पर स्थित है? तो आप कहेंगे ये स्थित है मैकमोहन रेखा पर। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। किस दर्रे के पास ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है? तो दोस्तों याद रखिएगा, यांग याप दर्रे के पास ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। भोरघाट और थालघाट दर्रे भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ पर दो दर्रे हैं, एक है भोरघाट दर्रा, एक है थालघाट दर्रा। पूछा गया ये दोनों दर्रे किस राज्य में स्थित हैं, तो आप कहेंगे महाराष्ट्र में। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र में स्थित है भोरघाट दर्रा और थालघाट दर्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। मुंबई और पुणे को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो मुंबई और पुणे को जोड़ता है भोरघाट दर्रा। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। मुंबई और नासिक को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो मुंबई और नासिक को जोड़ता है थालघाट दर्रा। Option B is correct answer. अगला सवाल देखते हैं दोस्तों।
रोहतांग, शिपकिला और बाड़ालाचाला दर्रे किस राज्य में स्थित हैं? तो दोस्तों इस सवाल में तीन दर्रे पूछे गए हैं। पहला है रोहतांग दर्रा, दूसरा है शिपकिला दर्रा और तीसरा है बाड़ालाचाला दर्रा। पूछा गया है कि ये कहाँ पर या किस राज्य में स्थित है। तो इसका सही आंसर है हिमाचल प्रदेश में। Option D is correct answer. तो याद रखिएगा दोस्तों, रोहतांग दर्रा, शिपकिला दर्रा और बाड़ालाचाला दर्रा हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। मंडी और लेह को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, मंडी और लेह को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका सही जवाब है बाड़ालाचाला दर्रा। बाड़ालाचाला दर्रा मंडी और लेह को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। मनाली और लेह को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रोहतांग दर्रा। तो रोहतांग दर्रा जोड़ता है मनाली को लेह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। शिमला को तिब्बत से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए शिपकिला दर्रा। तो शिपकिला दर्रा शिमला को तिब्बत से जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अटल सुरंग किस दर्रे में स्थित है? तो अटल सुरंग स्थित है रोहतांग दर्रे में। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। नाथुला और जेलेपला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों इस सवाल में दो दर्रे पूछे गए हैं। पहला है नाथुला दर्रा और दूसरा है जेलेपला दर्रा। किस राज्य में स्थित है? ये दोनों ही दर्रे स्थित हैं सिक्किम में। Option B is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। नाथुला और जेलेपला दर्रे किस पर्वत श्रृंखला में स्थित हैं? तो ये दोनों ही दर्रे स्थित हैं हिमालय में। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। सिक्किम को तिब्बत से कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो याद रखिएगा दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन ए नाथुला दर्रा। तो नाथुला दर्रा जोड़ता है सिक्किम को तिब्बत से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। तुजू दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो तुजू दर्रा स्थित है मणिपुर में। Option C is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों। तुजू दर्रा भारत को किस देश से जोड़ता है? तो तुजू दर्रा भारत को जोड़ता है म्यांमार से। Option B is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों।
इनमें से कौन सा देश का सबसे ऊंचा मोटर योग्य दर्रा है? तो याद रखिएगा दोस्तों, देश का सबसे ऊंचा मोटर योग्य दर्रा है उमलिंगला दर्रा। Option D is correct answer. Next question देखते हैं दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा दर्रा है काराकोरम दर्रा। Option B is correct answer. और काराकोरम कहाँ पर है? तो आप कहेंगे भारत के लद्दाख में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, कौन सा दर्रा भारत और चीन के बीच में स्थित एक पहाड़ी दर्रा है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए काराकोरम दर्रा। काराकोरम दर्रा जो है वो भारत और चीन के बीच में स्थित है, पहाड़ी क्षेत्र में, इसलिए इसको पहाड़ी दर्रा कहा जाता है। अगला सवाल और आखिरी सवाल है दोस्तों हमारा, कौन सा दर्रा भारत म्यांमार सीमा पर स्थित है? तो यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन सी पंगसन दर्रा। पंगसन दर्रे को पांगसार दर्रा भी कहा जाता है दोस्तों, और ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी कमेंट हो तो कमेंट करें।